Hello everyone, welcome back to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और ये मैं बनाने लगी हूँ मेथी मटर। इसके लिए मैंने मेथी काट के धो के अच्छे से रख ली थी और ये है टोमेटो प्यूरी। मैंने टमाटर को दो टमाटर लिए थे छोटे, उन्हें पीस लिया था ग्राइंडर में और जिंजर गार्लिक पेस्ट मैं स्टोर बॉट यूज़ कर रही हूँ। अभी काफ़ी दिन से हिम्मत नहीं हुई है घर में बनाने का, वैसे मैं बना के क्यूब्स में रखती हूँ फ्रीज़र में। लेकिन विंटर्स में ऐसे काम करने की बिल्कुल भी हिम्मत नहीं होती तो मैं स्टोर बॉट ही यूज़ कर रही हूँ। और ये ऑयल में मैंने पहले खड़े मसाले डाले थे तेज़ पत्ता, लौंग और ब्लैक पेपर और फिर प्याज डाली थी, उसे थोड़ा ब्राउन कर लिया था और हाँ ज़ीरा भी डाला था। और फिर इसमें ये टोमेटो प्यूरी ऐड कर देंगे और फिर अच्छे से इसे भूनना है मसाले डाल के। तो ये मैं सूखे मसाले डाल रही हूँ, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च। इसको तब तक भून लेंगे जब तक ऑयल अलग ना हो जाए। मैंने फिर इसे कवर करके अच्छे से पकने दिया था। तो अराउंड टेन टू फिफ्टीन मिनट्स लगते हैं इसे पकने में। फिर इसका लिड हटा के भी मैंने अच्छे से बुनाई की थी इसकी, तब जाके ये हुआ था। और फिर इसमें मैंने फाइनली मटर डाल दी थी। और मटर डाल के अच्छे से उसे मिक्स कर लेंगे और फिर थोड़ा पानी डाल के ढक के रख देना है ताकि मटर थोड़ी सी गल जाए। पूरी नहीं गलानी है, फिर उसके साथ मेथी भी डालनी है। मेथी के पत्ते डालने के बाद थोड़ा और पकाना है तो उसके साथ भी मटर गल जाएगी। तो ये ऐसे बनाने से मेथी मटर की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी थी और खड़े मसालों का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। ये विंटर्स की बहुत अच्छी रेसिपी है, बहुत टेस्टी बनती है और मेरे हस्बैंड को और मुझे बहुत पसंद आई थी। बच्चे ऐसी चीज़ें खाते नहीं हैं तो बड़ी बेटी ने थोड़ी इसकी पीस खा ली थी और थोड़े बाइट से मैंने रोटी के साथ उसे दे दिए थे तो थोड़े से खाए थे उसने, फिर मना कर दिया। लेकिन हम लोगों को बहुत पसंद आई थी ये। और ये नेक्स्ट मॉर्निंग का है, मैं बेटी के टिफ़िन के लिए पास्ता बना रही थी। पास्ता मैंने बॉईल कर लिया था और ये मैंने गार्लिक डाला है उसमें चॉप किया हुआ। ये बहुत ही आसान रेसिपी है, झटपट बन जाने वाली और अगर वेजिटेबल्स रात में चॉप करके रख लिए जाएँ तो बहुत ही कम काम रह जाता है सुबह को। तो मैं ज़्यादातर यही कोशिश करती हूँ कि रात में चॉप करके रख लेती हूँ वेजिटेबल्स और चाहें तो पास्ता और नूडल्स जो भी बनानी हो उन्हें भी रात में बॉईल करके रख सकते हैं आप। लेकिन मुझे सुबह को ही बॉईल करना आसान लगता है। मैं इतना टाइम लेके उठती हूँ कि ये सारा काम कर लूँ और बस वेजिटेबल्स चॉप अगर नहीं होती हैं तो थोड़ा टाइम लगता है ज़्यादा।
तो मैं लहसुन में बस फिर प्याज डाल दूँगी, उसे भी थोड़ा सा हल्का सा फ्राई करना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। और इसमें मैं डालूँगी सोया सॉस, विनेगर, ओरिगेनो, नमक और थोड़ा सा केचप भी डालूँगी। चिली सॉस अगर आप लोग खाते हो तो आप डालिए, वरना मेरे बच्चे नहीं खाते हैं तो मैं ये नहीं डालती हूँ। इनफैक्ट मैं घर में भी नहीं रखती हूँ क्योंकि बेकार जाएगा, फिर मैं भी ज़्यादा तीखा पसंद नहीं करती। और पीस मेरे पास ऑलरेडी फ्राई हुए हुए रखे हुए थे तो उन्हें ज़्यादा पकाना नहीं पड़ा तो ये बहुत जल्दी हो गया था। बस शिमला मिर्च डाली और ये डाला और ज़्यादा वेजिटेबल्स मैंने इस बार नहीं डाली थी। फिर बस पास्ता डाल के थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। और हाँ मैंने वाइट पेपर पाउडर भी डाला था, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो ये यमी सा पास्ता तैयार हो गया था और मैंने ये बेटी को दिया था खीरे के साथ। इस लंच बॉक्स की ये अच्छी बात है कि इससे लीक नहीं करता है, इसमें थोड़ा ऑयल रहता है पास्ता में तो इसलिए मैंने इस वाले टिफ़िन में रखा था। ये बिल्कुल एयर टाइट हो जाता है। बिल्कुल हल्का सा ऑयल इसके किनारों पे आता है, लेकिन बाहर नहीं लीक होता है, ना ही दूसरे कंपार्टमेंट में जाता है। और ये मैंने कुछ सब्ज़ियाँ मंगाई हुई थी तो ये मैं फूल गोभी को काट के रख रही हूँ। मुझे अभी इसे नहीं पकाना है तो मैं इसे काट के पानी में थोड़ी देर भिगोऊँगी और फिर इसे फ्रिज में रख लूँगी। ऐसे रखने से दो तीन दिन बिल्कुल ख़राब नहीं होती और मैं ऐसे टपरवेयर कंटेनर में रखती हूँ, ऐसे चार हैं मेरे पास और ये मैंने देखिए फलियाँ रखी थी काट के दो दिन पहले तो ये अभी तक फ्रेश हैं। और मैं आज ये बनाऊँगी आलू बीन्स की सब्ज़ी तो उसमें ये यूज़ करूँगी। ये टपरवेयर के कंटेनर्स बहुत अच्छे हैं और स्क्वायर शेप के हैं और ये ईज़िली स्टैकेबल हैं, एक दूसरे के ऊपर आराम से आप स्टैक करके फ्रिज में रख सकते हैं और ज़्यादा स्पेस भी नहीं घेरते। तो आजकल विंटर्स में ये मेरे बहुत काम आ रहे हैं क्योंकि अक्सर ऐसा हो जाता है कि ये बहुत आलस आ जाता है एक सब्ज़ी काटने में तो मेरा जब मूड होता है तब मैं काट के रख लेती हूँ और फिर जब पकाना होता है तो बहुत आसान हो जाता है। तो मैंने ऑयल में बस ज़ीरा और मेथी दाना डाला था, ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी मैं बना रही हूँ। और फिर आलू और बीन्स डाल के मैं थोड़ा फ्राई कर लूँगी, फिर उसके बाद मसाले सारे ऐड करूँगी और फिर बस उन्हें मिक्स करके मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसमें सीटी लगा दूँगी दो तीन। ये बहुत इजी झटपट बन जाने वाली रेसिपी है और ये बहुत ही मज़े का बना था। वैसे हम लोग को ऐसा लगता है कि मसाले ज़्यादा डालेंगे, बहुत सारे डालेंगे डिफरेंट डिफरेंट तो टेस्ट आएगा, लेकिन सब्जियों में अपना ही टेस्ट होता है। अगर वो आपको एनहांस करना है तो आप मसाले कम डालिए तो आपको ऑटोमेटिकली वो मज़ेदार भी लगेगा। और अगर बच्चे घर में नहीं खाते स्पाइसी वो भी आराम से खा पाएँगे और आपको उनके लिए कुछ अलग से बनाने की टेंशन भी नहीं होगी। तो मैंने इसमें विसल लगा दी थी और बस दो तीन विसल पे ये तैयार हो गई थी सब्ज़ी। इसे आप रोटी के साथ खाएँ, पूरी के साथ खाएँ या पराठे के साथ, ये उतनी यमी लगेगी।
और ये देखिए दोनों अपना कुछ खेल रही थी, कुछ अपने आपस में पार्टी वार्टी कर रही थी, उसके लिए बलून्स निकाले हुए थे। इससे कबाड़ा तो बहुत होता है, लेकिन मैं करने देती हूँ कि किसी चीज़ में तो लगे हुए हैं और जब तक प्यार से खेलती हैं तो अपना खेलती रहती हैं काफ़ी देर तक। और फिर इनको ये जोश हुआ कि हमारा प्ले रूम बहुत गंदा हो रहा है, इसे थोड़ा सेट करते हैं तो मैंने भी कहा चलो वैक्यूम क्लीनर लेके इसकी सफ़ाई करो थोड़ी, फिर मैं कारपेट बिछा दूँगी और अपने टॉय सही से लगा के रखना। तो ये छोटी वाली तो बस मस्ती कर रही थी। सारा काम बड़ी बेटी ने किया और उसने ये सब क्लीन करके फिर मुझे बुलाया कि कारपेट बिछा दीजिए तो मैंने इन लोगों के लिए कारपेट बिछा दिया। इन लोगों के टॉयज़ इतने हैं कि सालों पुराने भी हो गए हैं काफ़ी, लेकिन मैं फेंकती नहीं हूँ। जो बस टूट टूट जाते हैं वो हटाती हूँ या बहुत ही इनके बेबी टाइम के हैं वो मैंने हटाए हुए हैं। लेकिन ये सीसॉ स्लाइड ये सब मैंने जब बड़ी बेटी बहुत छोटी थी, दो साल की, तब से लिए हुए हैं। लेकिन अब भी ये लोग खेल लेती हैं, इनकी फ्रेंड्स आती हैं, वो भी खेल लेती हैं तो मैं अभी नहीं हटा रही हूँ। वैसे तो रूम काफ़ी मेसी हो जाता है, लेकिन मुझे लगता है कि अभी इनका टाइम है खेलने का और टॉयज़ ले रखे हैं इतने महँगे महँगे तो उन्हें पूरी तरह यूज़ करके ही छोड़ें। तो बेचारी ने काफ़ी मेहनत से वैक्यूम क्लीनिंग करके हर जगह से सफ़ाई की थी और फिर मैंने एक कारपेट बिछा दिया था, उसके ऊपर इनकी फेवरेट बेडशीट बिछा दी ताकि आराम से बैठ के लोग खेल सकें। और छोटी बेटी को मैंने वेट टॉवल दे दी थी कि थोड़े अपने टॉयज़ क्लीन करो। और ये है, ये लोग बर्थडे से होके आई थी तो ये रिटर्न गिफ्ट लेके आई थी। तो वही ये दिखा रही है, इसमें इसे छोटा सा पेंसिल केस मिला है और चॉकलेट का डिब्बा मिला है। इसे बस पार्टी में जाने का यही एक्साइटमेंट होता है कि रिटर्न गिफ्ट लेके आएगी, वरना ये ज़्यादा गेम्स भी नहीं खेलती और ज़्यादा इन्जॉय भी नहीं करती है। ऊपर से रोती और है कि आप भी साथ में चलिए और अक्सर बच्चों को ही बुलाया जाता है तो मुझे बहुत ऑकवर्ड लगता है। फिर मुझे भी रुकना पड़ता है इसके साथ, थोड़ी देर बैठना पड़ता है। बड़ी बेटी तो बहुत इंजॉय कर लेती है, अपना सारे बच्चों के साथ खेलती है सारे गेम्स। ये बहुत कम खेलती है और इसकी बस यही ज़िद होती है कि जाना तो है लेकिन आ, साथ में कोई आ, मैं जाऊँ या इसके पापा जाएँ। तो आज के लिए बस इतना ही है। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को और कमेंट करना मत भूलिएगा। Thank you for watching. Bye.
This much profit.